इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ड्रॉनाइफ का प्रयोग कैसे किया जाता है ड्रॉनाइफ एक पारंपरिक हाथ का उपकरन है जिसका प्रयोग छील कर लकडी के सता को चिकना और गोल बनाने के लिए किया जाता है जैसे कि इसका नाम है इसे उप्योग करता की ओर खीचते हुए प्रयोग में लाया जाता है Draw knife में एक लंबा blade होता है जो दोनों ओर तिर्चा होते हुए दों पूच बनाता है जो handle से जुड़ी हुई होती है साधारन Draw knife में एक सीधा blade होता है जो 6 इंच से 10 इंच तक लंबा होता है और एक ओर तिर्चा होता है handle आम तोर पर थोड़ा नीचे की ओर और blade के साथ समकोन में जुड़े होते है table पर लकडी को शिकंजे में कसे blade को अपनी ओर रखते हुए Draw knife के दोनों handle पकड़े अपनी उंगलियों को blade की आगे न रखते हुए आराम से इसे पकड़े और सहच्ता और सफाई के साथ काम करे आम तोर पर Draw knife के प्रयोग के समय चप्टे किनारों को नीचे की ओर रखा जाता है जिसके कारण लकडी सफाई से कटती है फिर भी ज्यादा मोटा चिलने के लिए तिर्चे किनारे को नीचे भी रखा जा सकता है जहां कटाव के कोण और गहराई को दिशा प्रदान करने के लिए तिर्चा किनारा एक स्लाइड और आधार के जैसे काम करता है इसका प्रयोग कई पर्तों को एक साथ निकालने के लिए किया जाता है अभ्यास और ध्यान के साथ सूक्षमता से ज्यादा गोल आकार देना संभव है लट्थे से जल्दी चिलने के लिए गहरा काटे और उपर की ओर उठाए जब तक यह तूट न जाए महीन काम के लिए छोटे स्ट्रोक के साथ बारिकी से चिले धीरे धीरे एक समान और परत दर परत लकडी चिले रानाइफ सीधे रेशों की लकड़ियों पर अच्छे से काम करते है अलग-अलग तरह से काटने का अभ्यास करें कम गहरा चिलने से लेकर मोटे काम तक अब आपने ड्रॉनाइफ का प्रयोक करना सीख लिया है आपने यापने लेकर दोग्या तरह से काम करते है काम करते है यद्ट है झाल झाल